अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट babloo lahori. दोस्तों, टेक्नो एक बार फिर से हलचल करने वाला पाकिस्तान की जो मिड रेंज स्मार्टफोन मार्केट है उसके अंदर, और यहाँ पे लॉन्च करने वाला है एक ऐसी डिवाइस को जिसके कैमरास के ऊपर काफ़ी काम किया है, जिसकी परफॉर्मेंस के ऊपर काफ़ी काम किया है। और मैं आपसे यहाँ पे बात कर रहा हूँ Tecno Camon 16 के बारे में। ये कुछ ही दिनों में पाकिस्तान की मार्केट्स के अंदर आने वाला है। अभी डिवाइस आ चुकी है, अनबॉक्सिंग आपको लॉन्च जब डेट होगी ना उसी डेट के ऊपर मिलेगी। अब इसके जो फीचर्स हैं उसको क्विकली उसका एक राउंड अप लेंगे, देखेंगे क्या इस डिवाइस के मेन हाईलाइटिंग फीचर्स हैं और क्या यहाँ पे कैमरा जो है ना उसके ऊपर काम किया टेक्नो ने, और राइट प्राइस टैग इस डिवाइस का क्या होना चाहिए, सब कुछ डिस्कस करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम मुझे देखना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन बजा लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। कोई भी क्वेश्चन हो #BablooLahori लगा के इस वीडियो के नीचे कॉमेंट कर लेना, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कुछ मेन फीचर्स के Tecno Camon 16 के। तो ये स्लाइड के अंदर इसके जो की फीचर्स हैं वो मैंने मेंशन कर दिए हैं, लेकिन मैं आपसे यहाँ पे बात करूंगा कुछ मेन हाईलाइट्स के बारे में जो Camon 16 के अंदर आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले तो मैं आपको लॉन्च डेट बता दूं कि Camon 16 ये पाकिस्तान के मार्केट्स में 3 नवंबर को देखने को मिलेगा और सेम डे आपको अनबॉक्सिंग्स देखने को मिलेंगी, इंक्लूडिंग मेरी अनबॉक्सिंग भी उसी डेट को आ रही है। अब 3 नवंबर को रात 8 बजे Tecno Mobile Pakistan के ऑफिशियल फेसबुक पेज के ऊपर लॉन्च इवेंट होगा, जहाँ पे Camon 16 और 16 SE को लॉन्च किया जाएगा। तो मेक श्योर कर लेना कि आप उस लॉन्च इवेंट को लाजमी देखें, because वहाँ पे Camon 16 का Giveaway भी किया जाएगा। हो सकता है किस्मत जाग जाए, आप में से कोई विन कर जाए Camon 16 का जो Giveaway है उसको। तो मेक श्योर करें कि आप लॉन्च इवेंट को लाजमी देख लीजिएगा। और Camon 16 जो सीरीज़ है ना, इसकी ब्रांड एम्बेसडर टेक्नो की महविश हयात। और बाकी इसके अलावा जो मेन हाईलाइटिंग फीचर्स को देखा जाए तो टेक्नो ने कैमरास के ऊपर काफ़ी काम किया है यार इस डिवाइस के ऊपर। जो टेक्नो की जो टेक्नोलॉजी है ना, TAIOVS कैमरा टेक्नोलॉजी, वो काफ़ी इन्हेंसमेंट देखने को मिलती है उसके अंदर। और टेक्नो कहता है ये जो स्मार्टफोन है ना, ये फोटोग्राफी पायोनीर फ़ोन है, तो कैमरास के ऊपर काफ़ी फोकस किया गया है। बैक साइड पे 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, साथ में अल्ट्रा वाइड का ना 8 मेगापिक्सल का सेंसर है। बाकी जो डिटेल्स हैं वो ज़रा जब अनबॉक्सिंग होगी उसी टाइम पर देखेंगे। अब यहाँ पे 960 FPS का स्लो मोशन आपको देखने को मिलता है, अच्छी बात है। उसके अलावा यहाँ पे आपको जो नाइट फोटोग्राफी है वो भी काफ़ी इंप्रूव देखने को मिलेगी। उसके अलावा आपको जो है ना स्टेबलाइजेशन वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर काफ़ी जो उसके ऊपर काम किया गया, टेक्नो ने यहाँ पे HIS को इंप्लीमेंट किया है, जो एक लेटेस्ट फॉर्म है स्टेबलाइजेशन की, हाइब्रिड एंटी शेक जो है ना स्टेबलाइजेशन इस टाइप की। और उसके अलावा 4K recording type की ना वीडियो देखने को मिलती है। तो कैमरा फीचर जो है ना वो फुली पैक्ड नजर आ रहे हैं मुझे इस डिवाइस के अंदर। जहाँ पे हमने देखा कि Camon 15 जो 20,000 रुपये वाली डिवाइस थी उसके भी कैमरास के ऊपर अच्छा काम किया था, और यहाँ पे तो कैमरास के साथ साथ परफॉर्मेंस के ऊपर भी काफ़ी काम किया गया है। अब इसकी डिवाइस की ना फ्रंट साइड पे आपको ड्यूअल सेल्फी भी देखने को मिलती है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। और परफॉर्मेंस के लिए Helio G90T chipset देखने को मिलेगी। अब आप सबको पता है Helio G90T जो है ना गेमिंग सेंट्रिक चिपसेट है, परफॉर्मेंस उसकी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलने वाली है। और टेक्नो कहता है कि हीटिंग के इश्यूज नहीं आएंगे, मतलब यहाँ पे आपको कुछ लिक्विड कूलिंग वाला सीन भी कुछ देखने को मिलेगा, जो लिक्विड कूलिंग को ना थोड़ा सा यहाँ पे टैकल करता हुआ आपको नजर आएगा।
8 GB 128 GB वाला ये वेरिएंट होने वाला है। 90 हर्ट्ज़ का यहाँ पे डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट होने वाला है, मतलब डिस्प्ले के साथ जो इंटरेक्शन है ना वो भी काफ़ी जो ना स्मूथ निकल के आने वाली है। तो सारी तरफ से अगर देखा जाए तो फीचर लोडेड ये डिवाइस मुझे नज़र आ रही है। इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी सॉलिड जो है ना, Helio G90T किसको नहीं पता। उसके अलावा यहाँ पे आपको जो कैमरा फीचर्स हैं वो भी काफ़ी पैक देखने को मिलने वाली हैं। और अगर बैटरी की तरफ आ जाएँ तो 4500 mAh की बैटरी के साथ 33 वाट की जो फास्ट चार्जिंग है उसका सपोर्ट देखने को मिलता है। मतलब ये साइड भी यहाँ पे कंप्लीट है। अब सारे जो फीचर्स हैं वो ज़बरदस्त निकल के आ रहे हैं। तो अभी यहाँ पे जो है ना डिज़ाइन वाइज, लुक वाइज भी अगर देखा जाए तो डिज़ाइन काफ़ी जो है ना इसका मेरे ख्याल से एक नए ट्रेंड का डिज़ाइन है और अच्छा एक फील देता है। बैक साइड से पॉलीकार्बोनेट है, ग्लेशियर सिल्वर कलर हमने Camon 16 प्रीमियर का भी अनबॉक्स किया था, तो दिखने में काफ़ी डिवाइस जो है ना ज़बरदस्त लगती है। अब यहाँ पे मेन चीज़ है इसकी प्राइस क्या होनी चाहिए। अब देखिए दोस्तों, इसके जो फीचर्स हैं मैंने आपको बता दिए, 8 GB 128 GB Helio G90T chipset, जो टेक्नो की कैमरा टेक्नोलॉजी के ऊपर यहाँ पे वर्किंग है, यहाँ पे सारी उन्होंने की, उन सारी चीज़ों को देखते हुए इसका जो प्राइस टैग वैसे हमें जो हिंट दिया जा रहा है वो ये है कोई 35 से 40 हज़ार रुपये के अंदर इस डिवाइस को लॉन्च किया जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे टेक्नो ने मार्केट को अच्छे से कैप्चर करना है और ग्रिप करना है तो ये जो डिवाइस है Camon 16, इसका जो प्राइस है वो 35,000 से नीचे कहीं पे होना चाहिए पाकिस्तान के मार्केट्स के अंदर, because आपको 08 भी कंपटीशन प्रोवाइड करेगा और दूसरी जो सॉलिड डिवाइसेज हैं लाइक जैसे Realme 6 जैसी डिवाइसेज हैं वो भी मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं। तो अगर इसकी डिवाइस की प्राइस पाकिस्तान के मार्केट्स के अंदर 35,000 रुपये से नीचे आ गई और ऑफलाइन मार्केट के अंदर जो डिस्काउंट मिलता है आपको वो तो और मज़ा यहाँ पे ना प्रोवाइड कर देगा। तो एक अच्छा और अच्छा जो हेल्दी कंपटीशन है वो क्रिएट होगा और अच्छा मार्केट मोमेंटम यहाँ पे बनेगा Camon 16 के साथ। बाकी अगर 35,000 से जितना ऊपर ये डिवाइस जाएगी ना तो ये मार्केट कंपटीशन से ना थोड़ा सा आउट होती जाएगी। आपका क्या ओपिनियन है प्राइस को लेके, इसका राइट प्राइस टैग क्या होना चाहिए आपके हिसाब से, कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना। और आपको कैसी लगी इस ये जो डिवाइस है, इसके कैमरा फीचर और इसके जो भी मैंने आपको हाईलाइट्स बताया उसका फीडबैक अपना ज़रूर देना मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में। मुझे आपके कमेंट्स का वेट रहेगा। और वीडियो अगर कहीं पर भी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये वीडियो यहीं तक थी, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना अपने चाहने वाले का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। babloo lahori को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।